Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, इम्पेशियंट प्लांट को आपको नर्सरी से लाने के बाद कैसे रिपोर्ट करना है, खाद कौन सी डालनी है, मिट्टी कैसे तैयार करनी है, किस जगह पर रखना है, केयर कैसे करनी है, सब कुछ वीडियो में बताऊंगी, इसलिए पूरा ज़रूर देखिए और पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड्स प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन के साथ। फर्स्ट, इम्पेशियंट जो प्लांट होते हैं इनकी बहुत सारी वैरायटी होती है, फूलों के कलर इनके अलग-अलग रहते हैं। आप चाहो कोई भी अपनी पसंद से कलर ले सकते हो। बहुत ही प्यारा प्लांट है। इम्पेशियंट प्लांट जो होता है ये ज़्यादातर विंटर में हमारे इधर सर्वाइव करता है, ऐसे ही परमानेंट प्लांट होता है, लेकिन ज़्यादा गर्मी पड़ने की वजह से इसकी पत्तियां जल जाती हैं, ख़राब हो जाता है। इस प्लांट में आपको पानी भी कम ही डालना होता है क्योंकि इसके स्टेम्स जो होते हैं, इसकी ब्रांच जो होती हैं वो काफ़ी मोटी-मोटी रहती हैं, जिनमें पहले से बहुत पानी स्टोर रहता है। तो आपको इस प्लांट में पानी कम ही डालना होता है, सिर्फ इसकी ज़रूरत के अकॉर्डिंग ही आपको इसमें पानी डालना होगा, क्योंकि अगर आप इसमें ज़्यादा पानी डालोगे तो इसके स्टेम्स गल जाएंगे और अगर आप इसमें कम पानी डालोगे तो होगा क्या कि इसकी लीव्स जो होती है वो बहुत जल्दी फोल्ड हो जाती हैं, इसकी पत्तियां मुड़ने लग जाती हैं। तो आपको इसमें हल्का हल्का बिल्कुल मॉइस्चर बनाकर रखना होता है। तो नर्सरी से लाने के बाद आपके प्लांट जल्दी से ख़राब हो जाते हैं, उसके कई सारे रीज़न होते हैं। या तो उनको मिट्टी अच्छे से तैयार नहीं होती है, या फिर आप ज़्यादा पानी कोकोपीट वगैरह ऐड कर देते हो तो कोकोपीट में बहुत देर तक पानी होल्ड रहता है, इस वजह से भी आपका प्लांट मर सकता है। तो यहाँ पर हमने इसके लिए करीब आठ इंच का पोट लिया है, वो भी मिट्टी का। ऐसे प्लांट के लिए मिट्टी के पोट काफ़ी सही रहते हैं। आप चाहें तो इन प्लांट को हैंगिंग पोट में भी लगा सकते हो, क्योंकि इनकी जो मिनी वैरायटी आती है जिनके फूल भी छोटे होते हैं और जड़ें भी ज़्यादा नहीं फैलती हैं। यहाँ पर हमने करीब फोर्टी परसेंट मिट्टी ली है और ट्वेंटी परसेंट हमने गोबर की खाद ली है। गोबर की खाद बहुत अच्छे से सूखी हुई होनी चाहिए, डिकम्पोज रहनी चाहिए अगर इस प्लांट में आप ऐड कर रहे हो तो। अगर आप गीली ही ऐड कर लोगे तो आपके प्लांट में फंगस लग जाएगी, प्लांट आपका मर जाएगा। इसके बाद हमने यहाँ पर फोर्टी परसेंट ही वर्मी कंपोस्ट लिया है। फोर्टी परसेंट मिट्टी है, फोर्टी परसेंट वर्मी कंपोस्ट है, ओनली ट्वेंटी परसेंट हमने गोबर की खाद ली है, क्योंकि गोबर की खाद में कीड़ा भी जल्दी पनपता है और फंगस भी जल्दी लगती है अगर थोड़ी भी गीली रह जाती है। उसके बाद हमने यहाँ पर सिर्फ आधा चम्मच फंजीसाइड पाउडर लिया है। हमारा प्लांट फंगस की वजह से या फिर कोई कीड़ा वगैरह ना हो, ख़राब ना हो जाए, उसके लिए हमने आधा चम्मच फंजीसाइड पाउडर लिया है। एंड वन स्पून के करीब हमने यहाँ पर पोटास लिया है। पोटास दाने वाला होता है, रेड कलर का होता है, आपको खाद वाली शॉप पर इजी से मिल जाता है। ये हमारी बहुत ही बढ़िया सी मिट्टी बनकर तैयार हो गई है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे क्योंकि हम तीन चार प्लांट के लिए अपनी मिट्टी तैयार कर रहे हैं, इसलिए हमने पोटास थोड़ा ज़्यादा लिया है। अगर आप सिर्फ एक दो प्लांट के लिए ही मिट्टी तैयार कर रहे हो तो सिर्फ आधा चम्मच ही आप पोटास का ऐड करिए। पोटास आपको दो तीन तरह का मिलता है, दानों वाला भी मिलता है, लिक्विड में भी मिलता है। तो आपके पास कौन सा है वो आपको देखना है। अगर आपके पास लिक्विड वाला है तो आप उसको पानी में घोल के बाद में भी डाल सकते हो प्लांट को ऐसे ही लगाकर। हमने यहाँ पर कोकोपीट ऐड नहीं किया है क्योंकि कोकोपीट में बहुत देर तक पानी होल्ड रहता है और नीचे ही प्लांट की जड़ों को वो ख़राब करता चला जाता है। अगर आप चाहें तो इसी मिट्टी में नीम खली जो होती है उसको भी यूज़ कर सकते हो। नीम खली ना तो हमारे प्लांट को जल्दी से मरने देती है, ना जड़ों को ख़राब होने देती है, फंगस नहीं लगने देती है, प्लांट की ग्रोथ को अच्छा करती है। तो आप नीम खली का भी यूज़ कर सकते हो। मैंने फ़िलहाल नहीं किया क्योंकि मेरे पास ख़त्म हो रखी है इस वजह से। इसके बाद फ्रेंड्स हमने अपने प्लांट को निकाल लेना है, इनकी रूट्स को ज़्यादा डैमेज नहीं करना है। धीरे से निकाल लेंगे पोट में से। आप चाहे तो पोट को कट भी कर सकते हो, अगर पोलोथीन में है तो पोलोथीन को भी आप कैंची से कट कर लिया करें, तब आराम से निकाला करें। अगर रूट्स को आप ज़्यादा इनकी छेड़छाड़ करते हो तो उससे भी हमारे प्लांट कई बार मर जाते हैं। हमने ऐसे के ऐसे ही निकाल कर दूसरे पोट में रख देना है और ऊपर की साइड से इसमें मिट्टी भर देनी है। तो फ्रेंड्स जब हमारी मिट्टी अच्छे से तैयार हो जाती है बढ़िया खाद डल के, तो हमें कम से कम दस से बीस दिन तक अपने प्लांट में दूसरी खाद डालने की ज़रूरत इतनी जल्दी नहीं पड़ती है। लेकिन उसके बाद जब हम इसमें खाद डालेंगे तो उसमें हम क्या लेंगे, नीम खली लेंगे, पोटास लेंगे वापस से और सीविड फर्टिलाइज़र लेंगे। इन तीनों खाद को लेंगे और अपने प्लांट में डाल देंगे। ऐसे तो हम लिक्विड बनाकर भी डाल सकते हैं या फिर आधा आधा चम्मच ऐसे ही पोट में भी डाल सकते हैं। लिक्विड खाद जो होती है वो डायरेक्ट प्लांट में असर करती है और जब हम सूखी खाद डालते हैं तो वो धीरे धीरे वर्क करती है। इसलिए मैं ज़्यादातर सूखी खाद का यूज़ करती हूँ, लिक्विड का कम करती हूँ। लिक्विड का सिर्फ स्प्रे करने के लिए मैं ज़्यादातर यूज़ करती हूँ। तो हमने ऊपर तक काफ़ी अच्छे से मिट्टी भर देनी है, सिर्फ एक से दो इंच आप छोड़ सकते हो ताकि बाद में आपको खाद वगैरह डालने की ज़रूरत पड़ती है, पानी डालने की ज़रूरत पड़ती है, वो बाहर ना निकले। तो इसलिए ऊपर की साइड पोट में थोड़ा स्पेस बनाकर रखें। और ये प्लांट ऐसा है कि आप इसको पूरा दिन की धूप में नहीं रख सकते। इसको रिपोर्ट करने के बाद आपको ऐसी जगह रखना है जहाँ पर इसे सुबह की सिर्फ दस से पंद्रह मिनट की धूप मिले और तब आपको लगेगा आपका प्लांट बहुत अच्छे से रिकवर हो गया है, मिट्टी में आपकी एडजस्ट हो गया है। तो आपको इसे ऐसी जगह रखना है जहाँ पर इसे एक से दो घंटे की धूप मिल जाए, क्योंकि अभी विंटर है तो इतनी धूप को ये बर्दाश्त कर लेते हैं। अगर आप इनको गर्मी में भी सेव करके रखना चाहते हो तो क्या करना है आपको कि इनको छाया वाली जगह पर रखना है। अपनी बालकनी में रख दीजिए या फिर ड्राइंग रूम में जहाँ पर सिर्फ दस मिनट की ही धूप छन कर आती हो और इनकी नीचे जो ट्रे रहती है उसमें आपको पानी भर देना है। तो आप इस तरीके से इनको गर्मी में भी सेव करके रख सकते हो, अदरवाइज़ तो गर्मी में ये प्लांट ज़्यादातर ख़राब ही हो जाता है। ये प्लांट आपको नर्सरी में वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का मिलता है। इसकी जो मिनी वैरायटी होती है वो आपको सिक्सटी से एट्टी रुपीज़ की मिल जाती है। इसकी पत्तियाँ भी बहुत ही प्यारी लगती है क्योंकि ये रेड कलर में रहती हैं। इसके बाद हमने रिपोर्ट करके अच्छे से इनको पानी डाल देना है और पानी आप स्टार्टिंग में अच्छा डालिए ताकि प्लांट आपका सूखा ना रह जाए, क्योंकि हमने सूखी मिट्टी ऐड करी है तो सूखी मिट्टी में जड़ें अच्छे से नहीं रिकवर कर पाती हैं। तो आप मिट्टी को अच्छा सा गीला करिए, बढ़िया तरीके से स्प्रे करके पानी डालिए और प्लांट आपका बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा अगर आप सेम ऐसे ही रिपोर्टिंग करोगे तो। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। Like, share and subscribe. Bye bye.